डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। इजराइल और फिलिस्तीन का युद्ध पश्चिम एशिया में एक जटिल हालात पैदा कर रहा था। अब ईरान और इजराइल के बीच जिस प्रकार संघर्ष बढ़ता जा रहा है, उसने चिंता को और गहरा कर दिया है। विराम। दो पक्ष बन रहे हैं और अधिक से अधिक राष्ट्रों को अपने पक्ष में लेने की जिस तरह की कवायद की जा रही है, वह विश्व युद्ध का रास्ता है। विराम। मनुष्य स्वार्थ की राजनीति नहीं छोड़ सकता है। विराम। राष्ट्रीय हित की आड़ में संघर्ष को और ज़्यादा बढ़ाने की क्षमता रखता है। विराम। पश्चिम एशिया की जंग आने वाले दिनों में बहुत बड़ी तबाही की सूचक बन रही है। विराम। विश्व शांति की दिशा में मानव समाज आज तक सफल नहीं हो पाया है। विराम। दुनिया आज एक ध्रुवीय विश्व में भले ही अमेरिका के नेतृत्व में दिखे, लेकिन रूस और यूक्रेन के बीच की लड़ाई हो या इजराइल और फिलिस्तीन या इजराइल ईरान के बीच टकराव, आज दुनिया एक ध्रुवीय नहीं रह गई है। विराम। इसमें शांति की राजनीति नहीं हो पा रही है। विराम। तमाम संघर्ष युद्ध में तब्दील होते जा रहे हैं। विराम। संयुक्त राष्ट्र अपनी शांति और सद्भाव के प्रयास में आज एक कठपुतली की तरह बन गया दिखता है। विराम। पैरा। अमेरिका में मार्च महीने में एक भारतीय छात्र की मृत्यु हो गई थी। विराम। अब पता चला है कि छात्र ने एक ऑनलाइन गेम में खेलते हुए अपनी जान दे दी थी। विराम। इसमें प्रतिभागियों को एक शर्त पूरी करने का काम सौंपा जाता है। विराम। खबर के मुताबिक इसी खेल को खेलते हुए छात्र ने दो मिनट तक अपनी सांस रोक रखी थी। विराम। इस खेल का बच्चों पर काफ़ी समय तक मानसिक असर रहता है। विराम। इसके भय से वह काफ़ी गुमसुम और लोगों से दूर रहने लगता है। विराम। भारत में कई साल पहले इस पर प्रतिबंध की बात चली थी। विराम। इसके बावजूद अब तक यह जारी है। विराम।
हालांकि 2017 में जारी परामर्श के तहत कहा गया था कि ब्लू व्हेल गेम आत्महत्या के लिए उकसाने वाला खेल है, इसीलिए इससे बच्चों को दूर रहने की सलाह दी जाती है विराम। मगर इसके जो नतीजे सामने आ रहे हैं उसे देखते हुए सिर्फ परामर्श जारी करने से आगे इस संदर्भ में कड़ा कानून और सख्त निर्देश जारी करने की ज़रूरत है विराम। पैरा। सदियों से इंसान की चाह अमर होने की रही है और इसके लिए वह प्रयास भी करता रहा है विराम। कई तरह के प्रयोग भी करता रहा है विराम। कई तरह के प्रयोग निरंतर जारी है विराम। कई असाध्य रोगों के इलाज खोज के खोज लिए गए हैं विराम। मगर अमरत्व पाना अभी मुमकिन नहीं है विराम। विज्ञान इंसानों की उम्र बढ़ाने और उसे अधिक से अधिक शक्तिशाली, बुद्धिमान और दीर्घजीवी बनाने में सफल होता जा रहा है विराम। फिर भी अमरत्व पाने की लालसा पूरी नहीं हो पा रही है विराम। संसार को समझने वाले यही चाहेंगे कि यह लालसा पूरी न हो, यही मानवता के लिए बेहतर होगा विराम। कल्पना की जा सकती है कि दुनिया भर में अगर तानाशाह और क्रूर शासक अपने प्रभाव का इस्तेमाल करके अमरत्व प्राप्त कर लें तो दुनिया का क्या हश्र होगा विराम। ऐसे लोग दुनिया को तहस नहस करके ही दम लेंगे विराम। अभी जो जीवन है उसे ही अगर समता भाव से जी लिया जाए तो हमारे अमर होने की कामनाएं अपने आप शांत हो जाएंगी विराम। शांत और सुखी जीवन जीना ही जीवन की सफलता है विराम। पैरा। दुनिया में हर शख्स मुनाफा कमाने की कोशिश में है विराम। मुनाफा या लाभ पर एक सूक्ति है कि ये मुनाफा उतना ही हो जैसे दाल में नमक विराम। मगर यहाँ तो लोगों में बेहिसाब और बेलगाम मुनाफा कमाने की ओछी आदत है विराम। रेल में व्यक्ति घंटों यात्रा कर अपने गंतव्य स्थान पर पहुँचता है विराम। बीच में भूख लगने पर खाता भी है विराम। अगर सरकार की व्यवस्था के तहत कुछ खाना पीना मिल गया तो उसकी कीमत थोड़ी नियंत्रित रहेगी, मगर ग्राहक को अलग से खरीदना पड़ गया तो उसे धूर्तता का शिकार होना पड़ सकता है विराम। मन मुताबिक दाम पर खाना बेचा जाता है विराम। इसी तरह रेलवे स्टेशनों पर सार्वजनिक टोटियाँ लगी होती हैं विराम। उन्हें खराब कर दिया जाता है या पानी की आपूर्ति बाधित करा दी जाती है ताकि यात्रियों को पानी भी खरीद कर पीना पड़े विराम। पैसा कमाने के ये अनुचित तरीके हैं विराम। पैरा। तनाव के कारण जब मन परेशान रहता है तो लोगों के प्रति हमारा व्यवहार भी खराब होने लगता है विराम। ऐसे में हम जरा सी सूझबूझ से काम लें, जिंदा दिल रहें, जीवन को जरा हल्का और अपने व्यवहार को संयत रखें तो जिंदगी में बड़ा बदलाव आ सकता है विराम। सवाल है कि आखिर यह जिंदादिली आती कहाँ से है विराम। यह आती है दिल में प्यार, मन में उमंग और शरीर में ऊर्जा रहने से विराम। यह प्यार आता है सहानुभूति, दयालुता और स्नेह की भावनाएं संजोने और उन्हें जागृत रखने से विराम। मन में उमंग आती है जीवन का कोई सार्थक उद्देश्य ढूंढने से विराम। शरीर में ऊर्जा आती है मन को प्रफुल्लित रखने और तन को स्वस्थ रखने से विराम। जिंदगी में जब प्यार कम होता है तब सुख भी छिनने लगते हैं विराम। सुखी रहने के लिए रोटी, कपड़ा और मकान की तरह प्रेम भी हमारी जिंदगी की मूलभूत ज़रूरत है विराम। पैरा। मित्र हों या जीवन साथी या हमारे परिजन, उनके साथ संबंधों को सुखद रखना और लंबे समय तक निभाना एक कला है, जिसके लिए कई बातों का ध्यान रखना जरूरी है विराम। अंग्रेजी में सवार्ड यानी तलवार और वर्ड्स यानी शब्द। इन दोनों शब्दों में एक को छोड़कर सब एक जैसे अक्षर हैं विराम। खास बात यह है कि तलवार हो या शब्द, दोनों को सही ढंग से इस्तेमाल न किया जाए तो असर भी एक जैसा ही होता है विराम। अक्सर लोगों से हमारे रिश्ते गलत बात करने से नहीं बल्कि बात गलत तरीके से कहने से टूट जाते हैं विराम। पैरा।
गौरतलब है कि मैतेई समुदाय को जनजाति का दर्जा देने के लिए सवाल पर कुकी समुदाय के साथ शुरू हुई हिंसा में अब तक 200 से ज़्यादा लोग जान गंवा चुके हैं, 1100 से अधिक घायल हुए और करीब पैंसठ हजार को अपना घर बार छोड़ना पड़ा है। विराम अभी देश भर में लोकसभा चुनाव का दौर है। विराम माना जाता है कि चुनावों के दौरान सुरक्षा व्यवस्था आम दिनों के मुकाबले इतनी सख्त होती है कि किसी भी अवांछित और आपराधिक गतिविधि को अंजाम देना संभव नहीं होता। विराम समाप्त।